Hello friend, aaj ki is video में हम देखने वाले हैं कि आप किसी भी bank का bank statement kaise nikal सकते हैं। तो दोस्तों, बताए हुए स्टेप को यदि आप फॉलो करते हैं स्टेप बाय स्टेप तो 100% आप bank statement को download कर पाएंगे pdf फॉर्म में अपने मोबाइल में और फिर उसे जहां चाहें वहां पर यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम दिखाते हैं कैसे download करना है, किस तरह से स्टेटमेंट आप निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, जो भी आपके बैंक के ट्रांजैक्शन होते हैं, जो हिस्ट्री आप निकालना चाहते हैं, जो स्टेटमेंट, उसको निकालने के लिए आपको क्या प्रोसेस करनी पड़ेगी, उसके लिए आपका जिस भी मतलब आपका जहां पर भी बैंक है, यानी कि HDFC में है, yuno sbi में है, या फिर आपका एक्सिस बैंक में है, ICICI bank में है, तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है और हर एक bank का अपना एप्लीकेशन है। जैसे कि देख सकते हैं, मैं yuno sbi का दिखा देता हूँ कि यहाँ पर देख सकते हैं SBI का yuno sbi के नाम से ये एप्लीकेशन आता है, ठीक है। तो मैं इसका download कर रखा हूँ, मैं एक bank का दिखाऊंगा, same to same same process रहेगी, इसी तरह से आपका सबका निकाल लेना है। जैसे कि HDFC का मान लीजिए आपका है, तो HDFC का आप इस तरह से सेम प्रोसेस रहेगी दोस्त, बस जो इंस्ट्रक्शन बताने वाला हूँ वही चीज़ आप फॉलो करिएगा। तो देख सकते हैं ये HDFC का हो गया, तो इसको इंस्टॉल कर लेंगे। तो इसी तरह सभी bank का अपना एक एप्लीकेशन है। तो दोस्त यहाँ पर हमारे पास yuno sbi application install है क्योंकि हमारे पास SBI के अकाउंट है। तो दोस्त आप जब किसी bank का एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो यहाँ पर ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपसे आप, आपका मोबाइल नंबर मांगेगा। जो आपका इस bank में मोबाइल नंबर लिंक है बस आपको वही नंबर दे देना, बाकी आगे की सारी प्रोसेस हो जाएगी। मोबाइल नंबर मांगेगा, आपको OTP आएगा। फिर इस तरह से एक पासवर्ड सेट करने के लिए बोलेगा कि इस आप एप्लीकेशन में एक पासवर्ड सेट करिए। तो जैसे कि मैंने यहाँ पर जो पासवर्ड सेट कर रखा मैं इसे डाल देता हूँ, इसी तरह से आपको भी डालना पड़ेगा। तो दोस्त यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर पासवर्ड डालते ही हमारा ये खुल चुका है। अब bank statement कहाँ से निकालेंगे, कैसे download करेंगे, किस तरह से अपने फाइल मैनेजर में ले जाएंगे, वो चीज़ हम अभी आपको दिखाएंगे। लेकिन दोस्त एक बात बता दें कि जो नंबर आपके bank से लिंक है, आपने लिंक कराया है, जहाँ पर भी bank है आपका, जैसे कि हमारे SBI में, आपका HDFC में हो सकता है, तो आपको उसी नंबर को डालना है जो आपके bank से लिंक है, ठीक है, तभी आपका ये वर्किंग करेगा। जैसे आप उस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे उस bank का, तो आपको एक OTP जाएगा, वो नंबर डालने पर एक OTP जाएगा, आपके नंबर पर OTP डालेंगे तो एक पासवर्ड सेट करने के लिए ऑप्शन आएगा। इसी तरह से पासवर्ड सेट कर देंगे तो ऑटोमेटिक सारा खाता होता है आपका bank खा, खाता नंबर सब कुछ ले लेगा और ये ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आप क्या करना, आपको अकाउंट के ऑप्शन में जाना होता है। अकाउंट के ऑप्शन में ही आप किसी भी एप्लीकेशन में जाएंगे तभी आपको अपना अकाउंट स्टेटमेंट जो है download कर पाएंगे। तो अकाउंट के ऑप्शन में चलिए हम चले जाते हैं। यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हम जैसे अकाउंट में आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको अपने यहाँ पर सेविंग अकाउंट में ही क्लिक करना होता है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्रांजैक्शन का ऑप्शन आ चुका है, हम ट्रांजैक्शन पर क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजैक्शन पे आप जैसे क्लिक करेंगे, आपको जब एप्लीकेशन ओपन करेंगे उसमें ट्रांजैक्शन में ही जाना है, मेन इंपॉर्टेंट चीज़ ये जान लीजिए, ठीक है ना। तो आप ट्रांजैक्शन में जाएंगे चाहे जहाँ से चले जाएँ। तो दोस्तों यहाँ पर ट्रांजैक्शन में आने के बाद आपको यहाँ पर डायरेक्ट मेल दिखा रहा है और download का ऑप्शन दिखा रहा है। फाइल मैनेजर में ले जाना चाहते हैं डायरेक्ट इसका pdf फॉर्म को, तो आप यहाँ पे download पर क्लिक कर दीजिए, चला जाएगा। मेल में ले जाना चाहते हैं तो मेल में आप क्लिक कर दीजिए, मेल में चला जाएगा, ठीक है। लेकिन मेल रजिस्टर्ड होना चाहिए, मेल नहीं रजिस्टर्ड है तो पहले रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं वीडियो कोई भी कि ईमेल जीमेल कैसे रजिस्टर करते हैं अपने bank के जो एप्लीकेशन है, उसके बाद आप रजिस्टर करके अपना download कर सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पर हम इसे download पर कर देते हैं क्लिक। अब ये download हो जाएगा। तो यहाँ पर अब आपको जो इंस्ट्रक्शन बता रहा है कि जब आप pdf ओपन करेंगे तो आपसे एक पासवर्ड मांगेगा। तो आपको पासवर्ड में क्या डालना है, जैसे कि यहाँ बता रहा है कि इस तरह से आपको एक पासवर्ड देना होगा। तो यहाँ पर ये पासवर्ड नहीं होगा, ये एग्जाम्पल बता रहा है। यहाँ पर इसका मतलब यह है कि फर्स्ट फोर डिजिट आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। जैसे मान लीजिए कि आपका छः आठ उन्नीस सौ छियानवे, छः आठ दो हज़ार दो, तो आप उसमें क्या लिखेंगे, जीरो छः जीरो आठ और फिर एट द रेट लगाएंगे, ठीक है ना। फिर उसके बाद बोल रहा है कि last four digit of your mobile number, जो आपने मोबाइल नंबर इस बैंक में लिंक कर रखा है उसके लास्ट के फोर डिजिट, जैसे कि मान लीजिए जीरो टू जीरो फोर या एट थ्री वन नाइन, इस तरह कुछ भी लास्ट के फोर डिजिट हो सकते हैं। तो चलिए मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ इस एप्लीकेशन। तो चलिए दोस्तों मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ से हम बाहर आ जाएंगे और फाइल मैनेजर को ओपन कर लेंगे और दिखाते हैं आपको कि यहाँ पर मैंने इसको download कर लिया। यहाँ पे फाइल मैनेजर में जाएंगे, डॉक्यूमेंट में जाएंगे यहाँ पे और pdf पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर आपको उसे पासवर्ड मांगेगा, जैसे कि मैंने आपको बोला था, तो उसी तरह से डाल देंगे। अब हमें अपना डेट ऑफ बर्थ शुरू के चार अंक डालेंगे शुरू के ना, तो देख सकते हैं मैं उसका डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ। तो दोस्तों मैंने शुरू के डेट ऑफ बर्थ डाल दिया, जैसे zero two zero four at the rate, फिर मोबाइल नंबर लास्ट के चार अंक, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हमने पासवर्ड डाल दिया। अब चलिए मैं यहाँ पर ओपन पर क्लिक करता हूँ। देख सकते हैं हमारा bank statement ओपन हो चुका है। यहाँ पर ये देख सकते हैं सभी मिनट स्टेटमेंट है, ये लास्ट के ट्रांजैक्शन हिस्ट्री कुछ यहाँ पे शो कर रही है। तो दोस्त इसी तरह से आप अपने bank ka statement निकाल सकते हैं, चाहे वो किसी भी bank का हो, तो उसका एप्लीकेशन बस इंस्टॉल करना होगा और सेम प्रोसेस करनी होगी। ट्रांजैक्शन में जाकर ही आपको अपना जो है स्टेटमेंट download करने का ऑप्शन आता है, तो इसी तरह से आप download कर पाएंगे। सो आई होप आपको वीडियो से हेल्प मिलता है। हेल्प मिलता है प्लीज़ channel को subscribe करें, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए ऐसे ही कंटेंट लाते रहते हैं। थैंक यू channel विजिट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब दोस्त किसी भी और bank का है तो अगर आप नहीं कर पा रहे हैं तो आप हमें comment करेंगे तो मैं हंड्रेड परसेंट आपका हेल्प कर दूंगा इंस्टाग्राम के थ्रू। मेरा इंस्टाग्राम आईडी है प्रकाश बाजी ऑफिशियल, यहाँ पर मैसेज करेंगे तो मैं आपको पर्सनली हेल्प कर दूंगा चैट के माध्यम से, ठीक है। तो आप हमें बस मैसेज कर देंगे।